आप सभी को नमस्कार मैं डॉक्टर नीना लेक्चरार फर्स्टेट चंडीगर में लेक्चरार का कोर्स 22-24 जून तक आयोजित किया गया लेक्चरार को सिखाने के लिए हमारे पास तीन मास्टर ट्रेनर आये थे एक तो होम नर्सिंग की मिस सुश्मा उन्होंने हमें ट्रेनि के थे एक ग्रूप को जील किया था डॉक्टर आरके शर्मा और दूसरे थे मिस्टर अनूब जी जो की देली से आयोए थे इन तीनों मास्टर ट्रेनर्स ने बहुत अच्छी तरीके से अपना हंडर्ड परसेंट उन्होंने दिया और हमें बहुत अच्छे से ट्रेनिंग द किस परकार से अपनी स्टूडेंट्स को पेंट करने के लिए हंडर्ड परसेंट अपना एफर्ट से लगाती है यहां पर जो हमारी क्लासिस थी वह मौर्निंग सुबह छे बजे से स्टार्ट हो जाती थी छे बजे के बाद हमें योगा करवाया जाता था उसके बाद 7.30 पे हमें पता ही नहीं चला तीन दिन हमारे कैसे बीत गए और हर समय जो भी कारिय होता था संजीव धिमान सर की निगरानी में होता था हर समय उनका जो हमारे सा इंट्रेक्शन था वो इतना बढ़िया था बहुत ही अच्छा था सेंट जोन एंबूलेंस के दुवारा आयोजित ले लेक्टरर कोर्स बाबा बालगनाथ टेंपल धरमशाला में आयोजित किया गया यह उसका में गेट है कितने भवे रूप से सजाया गया है इसमें जंडियां रेड क्रॉस की और सेंट जोन के लगाई गई है यह योगा का है कि जो हम मौर्णिंग में रुटीन में योगा करते थे यह सूर्य नमस्कार का पॉस्चर है यह योगा का कारीक्रम हो रहे हैं जो हम सुबह सुबह ओम का उचारन मेरे द्वारा यहां करवाया गया है झाल सुबह झाल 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 काल झाल कर वध समय समय कर दो लाउ़ ने कि अ थका टारी दो कर दो कि जो कि अडिया थो पुछ पुछ जो अर दो हुआए आटेवा है कर दो है है हमारा जंडा और उसमें हम बोल रहे हैं कि भारत माता की जै यह ओत जो हम रुटीन में लेते थे यह ओत की फोटो जैं सारी की सारी हमारी और यह हमारे सर हमारे को शडियूल बता रहे हैं कि आज का आपका schedule क्या रहेगा यह master trainer है Mr. R. K. शर्मा और यह बता रहे हैं कि कि से आपने ट्रेनिग लेनी हैं किन-किन चीजों को आपने ध्यान में रखना है यह Home nurse कि लास है उसमें sitten मैंं बता रहे हैं और देख भी रहे हैं कि जिए उनके students कैसे बैड मेकिंग कर रहे हैं यह दो स्टूरेंट्स हैं और यह बैड मेकिंग कर रहे हैं पेशन्ट के लिए और मैडम भी इनको देख रहे हैं और साथ में इन्हें बता भी रहे हैं कि बैड मेकिंग कैसे बनाया जाता है यह अनकॉंशियंच पेशन्ट है और यह देखे इसके गर्दन के पास में और अब यह कॉंशियस है अब मैं मैं बता रहे हैं किस परकार से हाथ में रखना है नेपकीन और कैसे आपने करनी हैं और अब हम इसको लटाया है, अब इसके पीछ के उपर हमने कर रहे हैं, अब हमने इसको पीछे की तरफ शिफ्ट कर रहे हैं, अब हम पेशन्ट को पीछे की ओर शिफ्ट कर रहे हैं, और यह फर्स्टेट का आ गया है, यह एक वेक्ति लेटा हुआ है, इसके उपर डेंजर आ गायल वेक्ति से दूर कर दिया इनके समझाने का ढंग भौत ही अच्छा है और बहुत अच्छे ढंग से अपने गुरूप A के स्टूडेंट्स को बता रहे हैं ओ ये देखो गायल वेक्ति आ गया है किस परकार से इसकी हटियां तूट गई हैं और जो पेशंट है और जो उस के साथ ही हैं वो किस परकार से सप्लिंट के द्वारा इनको लगा रहे हैं यह हमारी भेने हैं जो एक भायल वेक्ति की मदद कर रही है जिसकी बहुत जैदा ब्लीडिंग हो रही है उनकी लैक में ब्लीडिंग हो रही है सभी भेने बड़ी ततपर्ता से बड़े ध्यान अब इनको शिफ्टिंग किया जाएगा ब्लैंकिट के उपर किस परकार हमारी भेन ब्लैंकिट बिछा रहे हैं जा रहा है स्टेचर के उपर सीडियों से उपर घायल वेक्ति को लेके जा रहे हैं अब इसको एम्बूलेंस में लोड करना है यह चार वेक्ति हैं जो सीडियो के द्वारा इसको एंबूलेंस की और लेके जा रहे हैं कि यह बगुला चाल चल के आ रहे हैं यह देखिए और यह जो घायल वेखती हैं अब इसको सर ने सप्लिंट बांदी हैं यह बता रहे हैं कि आपको क्या क्या करना चाहिए और इस बहन के तो बाजू में ही फ्रेक्चर हो गया है इन्होंने पटियां बांदी हैं स्पोर्ट दी है यह देखिए अब एक और पट्टी बांदी जा रही है इस घायल वेखती को इसकी जो बाजू की हड़ी है टूट गी यह एक और यह घायल वेखती है यह कुछ-कुछ बोल तो रहा है और एक वेखती इसकी स्पोर्ट में इसके पास में है वो इसको होंसला दे रहे हैं भाई कुछ नहीं हुआ तुम ठीक हो और इधर यह देखिए कितनी बढ़िया इसको पट्टी बांदी जा रही है यह हमार से और इनको लाज सीलिंग दी गई है और इस वेखती को एम्बूलेंस के लिए लेके जाया गया है अब इनको एम्बूलेंस में रख दिया गया है यह देखिए कितनी सोच विचार हो रही है और यह वेखती तो एम्बूलेंस के नीचे ही आ गया ओहो अब भेने देखो कैस इसको निकालेंगी बहुत अच्छे ढंग से इनको एंबुलेंस से नीचे निकाल लिया गया है इसको ब्लैंकिट के उपर रख लिया है अब इसको फोड़ा शिफ्ट कर रहे हैं अब देखेंगे कि इसको चोट कहां कहां लगी हुई है शायद इसका तो ब्लड ही निकल गया अब इसको ब्लैंकिट के उपर रख लिया है अब इसको थोड़ा शिफ्ट कर रहे हैं अब देखेंगे कि इस वेक्ति को क्या हुआ है जो भी इनको उपचार जल्दी में ध्यान में आएगा वो इसका उपचार करेंगे इसको थोड़ा सा हिला के देख रहे हैं अब यह दे कितने अच्छे लोग हैं ये डॉक्टर के आने से पहले ही इनसाब की मदद कर रहे हैं ग्रेट वैरी ग्रेट ये और ये घायल को तो बिल्कुल भी होश ही नहीं है वो हो घायल वेक्ति को जमीन पे सीधा लटाया गया है और उसको देख रहे हैं वो कैसा ये सीन है और बिचारे के सिर पे भी पटिया बांगती हैं अब भी इसको होश नहीं है हमारे साथ ही लगेंगे उमें उसको ठीक करने के लिए फोस्पिटल लजाने के लिए कैसा खतर्नाक सीन है यह देखिए अब उसको देख रहे हैं उसका इसका रिस्पॉंस काम कर रहे है के नहीं प्रम तो उसका तो रिस्पॉंस भी निकाम कर रहा है ये देखिए कैसे चारो वेक्ति, कितने अच्छे ढंग से घायल की मदद कर रहे हैं, बीना कोई time waste किये, अब ये blanket लेंगे, अब जल्दी से इसको blanket के उपर shift किया जाएगा, कितनी जल्दी कोई भी एक minute का भी time waste नहीं करना चाहरा, अब देखो ध्यान से कैसे blanket को fold किया जा र और घायल को साइड करवट लटाएंगे देखा आपने अब यह देखो इसके नीचे पूरा ब्लैंकेट विछा दिया गया अब घायल विक्ति को सीधा किया जा रहे कि अब इसको एंबुलेंस में शिफ्ट कर दिया गया है कैसा सीन है कितना अफसोस लगता है यह देखिए अब दूसरा घायल विक्ति त्यार हो चुका है एंबुलेंस में शिफ्ट होने के लिए यह होम नर्सिंग की मैम बता रहे हैं कि हेर केर कैसे किया जाता है कैसे कैसे इसके स्टेप्स हैं यह वेक्ती लेटी हुई है तो मैम बता रहे हैं कैसे इसके हेर वाश करने है कैसे कैसे स्टेप्स लेने देख रहे हैं आप मैम कैसे कैसे स्टेप्स बता रहे हैं कितने अच्छ बता रहे हैं कि CPR कैसे दिया जाता है जैसा कि अभी आपने मेरी वीडियो देखी ऐसे मेरे को आशा है आप सभी को मेरी वीडियो पसांद आई होंगी आप सब कर वीडियो देखने का दिल से धन्यवाद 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 कर दो